Hello riders, welcome back to K2K motovlogs. दोस्तों, hero की अपकमिंग karizma एक बार फिर से टेस्टिंग के टाइम पे स्पॉट हो गई है और अब की बार इसके फीचर्स काफी हद तक रिवील हो गए हैं। काफी हद तक इसका डिजाइन और स्टाइल भी अब रिवील हो गया है। सो जो इसके स्पाई शॉट्स अभी रिवील हुए हैं उनके बेसिस पे हम बात करेंगे कि इस बाइक के अंदर कैसे फीचर्स आने वाले हैं और कैसा बाइक का डिजाइन और स्टाइल है। सो, अभी जो इस बाइक की स्पाई शॉट्स आए हैं, जो पिक्चर्स इसकी लीक हुई हैं, बाइक का डिजाइन और स्टाइल देखने में काफी स्पोर्टी लग रहा है। बाइक के अंदर काफी अच्छा एरोडायनेमिक एग्रेसिव डिजाइन और स्टाइल आने वाला है और काफी हद तक इसका डिजाइन और स्टाइल एक्सट्रीम 200S से इंस्पायर्ड देखने को मिलेगा। एक्सट्रीम 200S के जैसे इसके लुक्स नहीं हैं, उससे थोड़े से ज्यादा अच्छे लुक्स हैं। बाइक की फ्रंट प्रोफाइल भी देखने में काफी अच्छी लग रही है, साइड फेयरिंग का डिजाइन भी नया है और बाइक की रियर प्रोफाइल स्पेशली देखने में थोड़ी ज्यादा अच्छी लग रही है। यानी कि एरोडायनेमिक्स तो बाइक के काफी अच्छे हैं। एक्सट्रीम 200S से इसका डिजाइन और स्टाइल इंस्पायर्ड है, लेकिन बिल्कुल एक्सट्रीम 200S के जैसा नहीं है। एक्सट्रीम 200S का डिजाइन वैसे उतना ज्यादा अच्छा था नहीं, लेकिन उससे इसका डिजाइन और स्टाइल काफी अच्छा होने वाला है। साइड फेयरिंग का डिजाइन भी देखने में इसका काफी अच्छा लग रहा है। इसके अंदर स्प्लिट टाइप की सीट्स देखने को मिलेंगी और ये एक स्पोर्ट्स टूरर टाइप की मशीन होने वाली है जिसका राइडिंग पोस्चर बहुत ज्यादा अग्रेसिव नहीं होगा। स्पोर्ट्स टूरर टाइप की मशीन होगी तो राइडिंग पोस्चर थोड़ा कंफर्टेबल आएगा, लेकिन पिलियन सीट हाइट थोड़ी सी ज़्यादा है। लेकिन स्पोर्ट्स टाइप की बाइक्स के अंदर पिलियन सीट हाइट थोड़ी ज़्यादा होती ही है। लेकिन रियर लुक्स यार देखने में इस बाइक के काफ़ी अच्छे लग रहे हैं। आपको इस बाइक का डिजाइन और स्टाइल कैसा लग रहा है पिक्चर्स में, ये comment बॉक्स में ज़रूर बताना। और फीचर्स के बारे में अगर बात करें तो इन पिक्चर्स के आने के बाद अब ये तो कंफर्म हो गया है कि इसके अंदर अपसाइड डाउन फ्रंट फोक्स नहीं आएंगे। इस बाइक के अंदर फ्रंट में टेलीस्कोपिक टाइप के फ्रंट फोक्स आएंगे, जैसे आर एस 200 के अंदर है और आर वन फाइव वी थ्री के अंदर है। रियर में pre load adjustable monoshock suspension आएगा। फ्रंट और रियर में डिस्क ब्रेक आएंगे जिसके साथ में डुअल चैनल एबीएस आएगा। और इसके अंदर टू स्पोक वाला एलॉय व्हील्स का डिजाइन दिया गया है जो देखने में काफी सही लग रहा है। हंड्रेड सेक्शन के आसपास का फ्रंट में टायर आएगा और वन फोर्टी सेक्शन के आसपास का इसके अंदर रियर में टायर आएगा। और इलेक्ट्रिकल फीचर्स भी इसके काफी हद तक रिवील हो गई हैं। स्पेशली इसके अंदर ऑल एलईडी लाइट्स का सेटअप आने वाला है, यानी कि एलईडी इंडिकेटर्स इसके अंदर आपको देखने को मिल जाएंगे, जिसके साथ में हैजार्ड लाइट स्विच भी देखने को मिलेगा, जिसकी वजह से चारों इंडिकेटर्स एक साथ ऑन हो जाते हैं। सो इसके फ्रंट में एलईडी हेडलाइट आने वाली है जिसके अंदर एलईडी डीआरएल्स भी आएंगे। LED indicators side fairing mounted देखने को मिलेंगे। इसके अंदर क्लिप ऑन टाइप का हैंडल बार आएगा, लेकिन राइडिंग पोस्चर बहुत ज्यादा एग्रेसिव नहीं होने वाला है। रियर व्यू मिरर्स भी देखने में काफी सही लग रहे हैं और फ्रंट फेयरिंग का डिजाइन और साइड फेयरिंग का डिजाइन भी काफी सही लग रहा है। साइड फेयरिंग स्पेशली थोड़ी ज्यादा अच्छी लग रही है इसकी। होपफुली hero इस बाइक का डिजाइन और स्टाइल एक्सट्रीम 200S से थोड़ा ज्यादा अच्छा रखे तो ज्यादा अच्छा रहेगा, क्योंकि एक्सट्रीम 200S का डिजाइन काफी आउटडेटेड हो चुका है, इसीलिए वो बाइक मार्केट में उतना अच्छा परफॉर्म भी नहीं कर पाई क्योंकि उसके लुक्स काफी आउटडेटेड टाइप के थे। लेकिन इस बाइक के लुक्स स्पेशली काफी अच्छे लग रहे हैं। एलईडी टेल लाइट का डिजाइन भी काफी स्लीक आएगा और पीछे से बाइक के लुक्स भी काफी अच्छे आ रहे हैं। एग्जॉस्ट नोट काफी छोटा लग रहा है, लॉन्ग स्लैंग टाइप का एग्जॉस्ट सिस्टम इसके अंदर नहीं आएगा, काफी कॉम्पैक्ट टाइप का एग्जॉस्ट आएगा। और इंजन के बारे में बात करें तो ये पहले से ही रिवील हो चुका है कि इसके अंदर 210 सीसी का लिक्विड कूल्ड इंजन आएगा जिसकी पावर 25 पी एस के आसपास होगी और 25 एनएम के आसपास का ही टॉर्क होगा, जिसके अंदर सिक्स स्पीड गियर बॉक्स आएगा। सो टेक्नोलॉजी के पॉइंट ऑफ व्यू से ये बाइक काफी अच्छी होने वाली है क्योंकि इसके अंदर सिक्स स्पीड गियर बॉक्स आएगा, लिक्विड कूलिंग टेक्नोलॉजी आएगी। सो इसकी वजह से इसके आउटपुट फिगर्स भी काफ़ी अच्छी रहेंगी और इसकी परफॉर्मेंस भी काफ़ी अच्छी देखने को मिलेगी। और ये बाइक बजाज की पल्सर आर एस 200 और यामाहा की आर वन फाइव वी फोर को काफ़ी अच्छा टफ कंपटीशन दे सकती है मार्केट में। और इसका नाम hero Karizma XMR 210 भी हो सकता है, hero Karizma XMR भी हो सकता है। और इन पिक्चर्स में जो बाइक स्पॉट हुई है वो एकदम प्रोडक्शन रेडी मॉडल ही लग रही है, यानी कि इसके अंदर बहुत ज्यादा अब चेंजेस नहीं होंगे, जैसी ही बाइक है वैसी ही बाइक मार्केट में आने वाली है। फ्रंट में विंड स्क्रीन का साइज बहुत बड़ा नहीं है और बहुत ज्यादा छोटा भी नहीं है। विंड स्क्रीन का साइज काफी डिसेंट है, जिसकी वजह से विंड ब्लास्ट से काफी अच्छी प्रोटेक्शन मिल जाएगी। अब प्राइस के बारे में बात करें तो इसका एक्स शोरूम प्राइस एक लाख पचास हजार रुपए से लेके एक लाख साठ हजार रुपए के आसपास होगा। और हीरो इस बाइक को 2023 के मिड तक भी ला सकती है या फिर फेस्टिवल सीजन अक्टूबर नवंबर के आसपास भी लेके आ सकती है। लेकिन हीरो की इस बाइक karizma XMR से एक्सपेक्टेशंस काफी ज्यादा हैं क्योंकि इसकी टेक्नोलॉजी काफी अच्छी होगी, ऑल एलईडी लाइट्स का इसके अंदर सेटअप आएगा और लुक्स, डिजाइन और स्टाइल भी इसके काफी अच्छे लग रहे हैं। सो मार्केट में ये bike fully fair sports segment में एक काफी अच्छा ऑप्शन हो सकती है। इसके अंदर आपको स्मार्टफोन कनेक्टिविटी वाले फीचर्स भी मिल जाएंगे, फुल्ली डिजिटल इंस्ट्रूमेंट कंसोल मिलेगा जिसके अंदर turn by turn navigation system feature भी मिल जाएगा। लेकिन दोस्तों आपको क्या एक्सपेक्टेशंस हैं हीरो की karizma XMR से, ये comment बॉक्स में जरूर बताना। और आपको इसका स्पोर्ट्स टूरर टाइप वाला डिजाइन और स्टाइल कैसा लगा ये भी आप बता सकते हो। सो इस वीडियो में इतना ही। I hope ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। चैनल को Subscribe नहीं कर रखा है तो Subscribe कर सकते हो और अपने भाई को Instagram पे फॉलो भी कर सकते हो at the rate K2K motovlogs। मिलते हैं अगली वीडियो में। Till then ride safe, drive safe.